हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor में बहुत बहुत स्वागत है। महिलाओं के लिए किसी वरदान से कम नहीं है ये फूल, जाने इसके हैरान कर देने वाले फ़ायदे। कौन से फ़ायदे मिलते हैं, कौन सा है वो फूल, आइए जानते हैं। लेकिन उससे पहले आपको पता ही है कि आपको इस वीडियो को लाइक करना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना है ताकि आपको नए नए वीडियो सबसे पहले और समय पर मिलते रहें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। गुड़हल को जवाकुसुम के नाम से भी जाना जाता है। इसका फूल बहुत सुंदर होता है। गुड़हल का पौधा न सिर्फ सुंदर होता है बल्कि इसमें औषधीय गुण भी पाए जाते हैं। यह विश्व के समशीतोष्ण, उष्णकटिबंधीय और अर्ध उष्णकटिबंधीय क्षेत्रों में पाया जाता है। गुड़हल जाति के वृक्षों के लगभग 200 से 220 प्रजातियां पाई जाती है, जिसमें से कुछ वार्षिक व कुछ बहुवार्षिक होती है। साथ ही कुछ झाड़ियां और छोटे वृक्ष भी इसी प्रजाति का हिस्सा है। गुड़हल की दो विभिन्न प्रजातियां मलेशिया तथा दक्षिण कोरिया की राष्ट्रीय पुष्प के रूप में स्वीकार की गई है। आयुर्वेद के अनुसार गुड़हल का फूल शरीर के लिए बहुत ही फायदेमंद होता है। खासतौर से महिलाओं के लिए यह किसी वरदान से कम नहीं है और इससे कोलेस्ट्रॉल, मधुमेह, रक्तचाप, गुर्दे की बीमारियां और गले का संक्रमण, इन सभी का इलाज किया जाता है। यह विटामिन सी, कैल्शियम तथा वसा, fibre, iron, nitrogen, phosphorus, tartaric और ऑक्सिलिक एसिड, फ्लेवोनोइड्स और फ्लेवोनोइड ग्लाइकोसाइड्स का बढ़िया स्रोत है। ये सभी तत्व शरीर से जुड़ी कई समस्याओं से राहत दिलाने का काम करते हैं। तो चलिए इसके फायदे और उपयोग के तरीके के बारे में जान लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अनियमित पीरियड्स। कई महिलाओं को अनियमित पीरियड्स की समस्या होती है। ऐसे में गुड़हल की चाय बनाकर पीने से फायदा मिलता है। साथ ही इसके बीज की दो कलियों को एक हफ्ता लगातार खाली पेट खाने से पीरियड के दर्द से राहत मिलती है। अगला है ब्लड प्रेशर कंट्रोल। गुड़हल के फूलों की पंखुड़ियों को पानी में उबालकर हर्बल टी बनाकर पीने से ब्लड प्रेशर कंट्रोल में रहता है। साथ ही ये कोलेस्ट्रॉल को बढ़ने से रोकता है, जिससे दिल की बीमारियां होने का खतरा है वो कम हो जाता है। इसके अलावा इसका तीसरा फायदा है कंडीशनर की तरह काम करता है। इसकी पत्तियों और फूल की पंखुड़ियों से पेस्ट बनाकर बालों पर लगाने से यह कंडीशनर का काम भी करता है। शैम्पू के बाद इसका इस्तेमाल करने से बाल काले और डेंड्रफ से मुक्त हो जाते हैं। तो देखा आपने कि गुड़हल का फूल महिलाओं के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। ऐसे ही नई नई जानकारी रोज़ाना सबसे पहले पाने के लिए आप हमारे चैनल Alpha Monitor को सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब करने के बाद घंटी का बटन ज़रूर दबा लें ताकि आपको नए नए वीडियो सबसे पहले और समय पर मिलते रहें।